तो एक और धमाकेदार Comic Realm के वीडियो में आप सभी का स्वागत है। इस वाले वीडियो में हम आपसे बात करेंगे Thor Love and Thunder की ही मूवी के टीजर ट्रेलर के बारे में, जिसको देखकर आप सभी के दिमाग में भी बहुत सारे ऐसे भी सवाल आए होंगे जिन सबको हम थोड़ा सा आंसर करने की कोशिश करेंगे और इन सभी आंसर्स को हम थोड़ा सा कॉमिक बुक से लिंक करेंगे और मेरी खुद की नॉलेज से भी मैं उन सभी चीज़ों को आंसर करने की कोशिश करूंगा। लेकिन अगर आपके पास कोई बेटर से थ्योरी होगी या फिर बेटर से कोई facts होंगे तो उन सबको comment सेक्शन में लिखकर मुझे थोड़ा सा मोटिवेट करना और इन सभी चीज़ों को रेक्टिफाई भी कर देना अगर मैंने गलत किया हो। पहले सवाल में बात करते हैं इसी के ही मूवी में अपीयर होने वाले विलन के बारे में या फिर गॉर द गॉड बुचर के ही वही सभी पावर्स के बारे में, जिन सब के origin को अगर आप जानना है तो हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ही एक वीडियो को आप चेकआउट कर पाएंगे जिसमें कि गॉर द गॉड बुचर की पूरी origin को आप फाइंड आउट कर पाएंगे। लेकिन अगर आपको उसके बारे में ऑलरेडी पता होगा तो मैं आपको बता दूं कि इसी के जैसे पावर थोड़े से नल से रिलेटेड होती हैं, यानी कि नल के ही नेक्रोसॉर्ड को लेकर जब गॉर इतना ज़्यादा पावरफुल बनेगा तो वहीं से ही इन सब की स्टोरी थोड़ी बहुत कनेक्ट होती है हमारे वेनम से भी। तो क्या आपके दिमाग में भी ये सवाल आया था कि वेनम क्या हमें इस मूवी में अपीयरेंस देता हुआ नजर आएगा या फिर उसके ही कोई एक रेफरेंस या फिर हिंट कोई देने का कोई भी ऐसा सेंस बनेगा, इसके बारे में बात करते हैं। तो no doubt Gorr the God Butcher का थोड़ा बहुत तो रिलेशन बैठता है सिम्बियोट से ही, और ऐसे में अगर वेनम के कैरेक्टर को भी अगर MCU में इंट्रोड्यूस कर दे, यानी कि इसी मूवी से ही अगर MCU में इंट्रोड्यूस कर दे, तो हमें कोई भी ऐसा डाउट भी नहीं रहेगा कि इस कैरेक्टर को क्यों हिलाया गया। और स्टूडियो को भी इस चीज़ को एक्सप्लेन करने के लिए कोई भी ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, इस चीज़ को वो इजीली समझा सकती है। लेकिन सवाल वही उठता है कि क्या इस कैरेक्टर को हम मूवी में देखेंगे, जिसका सीधा सीधा जवाब तो ना ही उठता है, क्योंकि आप भी सोचिए गॉर द गॉड बुचर की स्टोरी एक अलग से चल रही होगी और इसके साथ साथ थॉर और mighty thor की भी स्टोरी चल रही होगी, और इन सभी मेस्ड अप चीजों के बीच अगर वैनम को भी इंट्रोड्यूस कर दे तो उस कैरेक्टर को थोड़ा बहुत तो इंट्रोड्यूस करना पड़ेगा, यानी कि इंट्रोडक्शन देना पड़ेगा और बैक स्टोरी को भी दिखाया जाएगा, जिस चीज को कॉमिक बुक में अगर हम देखें तो काफी ज्यादा तो कूल लगता है, लेकिन मूवी के पर्सपेक्टिव से ये चीज बिल्कुल ही ट्रास हो जाएगी। और अगर वेनम को इंट्रोड्यूस करना ही होगा, यानी कि MCU में अगर इंट्रोड्यूस करना ही होगा, तो वो श्योर से स्पाइडरमैन 4 की ही मूवी होगी, ना कि इसके अलावा कोई दूसरी मूवी। और वैसे भी हमको पता है कि नल असल में MCU में एग्जिस्ट करता है, क्योंकि हमने नोवेयर के ही वही वाले प्लेनेट को देखा था जो कि असल में एक गॉड का ही कटा हुआ सर था। और अगर आपको इसके बारे में नहीं पता है तो नोवेयर असल में एक सेलेस्टियल का कटा हुआ सर है जिसको कि नल ने ही काटा था। और अगर नो वे होम को हमने ऑलरेडी इन्फिनिटी वॉर के मूवी में देखा है तो श्योर से हमें नल को भी फ्यूचर की मूवी में देखने का मौका मिलेगा, लेकिन श्योर से वो Thor Love and Thunder की मूवी तो नहीं होने वाली। और दूसरे सवाल के बारे में बात करें तो क्या हमें थॉर के ही बहुत सारे वेरिएंट को देखने का मौका मिलेगा, यानी कि इस मूवी में क्या थॉर के बहुत सारे वेरिएंट अपीयर होने वाले हैं, जिसके बारे में थोड़ा सा बात करते हैं। जहां पर इसके ऊपर ही एक छोटा सा रिपोर्ट आया था जिसको कि शायद से मैंने कोई वीडियो में कवर कर रखा है, लेकिन अगर उसको ही थोड़ा लॉजिकल वे में डिकोड करने की कोशिश करें तो मुझे नहीं लगता है कि थॉर के कोई भी वेरिएंट को हमें मूवी में देखने का मौका मिलेगा। और रही वो रिपोर्ट्स की बात, तो मुझे लगता है वही सभी रिपोर्ट थोड़ा सा मैनिपुलेट करने की ही कोशिश कर रहे होंगे और वही सभी स्टोरीज को ही फेर बदल कर मॉडिफाई करने की कोशिश कर रहे होंगे, जहां पर वो अपने नजरिए से ही स्टोरी को प्रेजेंट कर रहे होंगे। जैसा कि हम सभी को पता है कि Thor Love and Thunder में mighty thor की भी कैरेक्टर अपीयर होने वाली है, जो कि माना जाता है कि थॉर की एक वेरिएंट होगी, लेकिन इसके बारे में ही एक सवाल है जिसको कि हम डिस्कस करेंगे। और इसके साथ साथ रेवेंजर थॉर को भी हम देखने वाले हैं और ऐसे भी रूमर चल के आ रही है कि हमें beta ray bill का कैरेक्टर भी अपीयरेंस देता हुआ नजर आएगा। तो ये सभी कैरेक्टर थोड़े बहुत हमारे थॉर से ही सिमिलर होते हैं, लेकिन डिफरेंट ही कैरेक्टर है। उन्हीं सभी सोर्सेज के पास ये खबर आया होगा कि थॉर की जैसे बहुत सारे रूप को हम देखने वाले हैं, जिनको कि शायद से उन्होंने ये मान लिया कि थॉर की ही बहुत सारे वेरिएंट को हमें देखने का मौका मिलेगा। लेकिन ऐसा भी नहीं है कि इसकी भी पॉसिबिलिटी नहीं है। जो चीज़ मुझे लगी वो सभी चीज़ें मैंने आपको बता दी है। और लॉजिकल वे में भी अगर हम थोड़ा सा सोचने की कोशिश करें तो हमने स्पाइडरमैन नो वे होम में वेरिएंट्स का ही तड़का देखा था और वही सभी वेरिएंट्स को ही हम मल्टीवर्स ऑफ मैडनेस की मूवी में एक्सप्लोर करने वाले हैं। तो ऐसे में अगर Thor Love and Thunder में भी वही सभी चीज़ों को दिखा दिया जाए तो चीज़ें काफ़ी ज़्यादा रिपीटेटिव लगने लगेगी और इसी चीज़ के कारण ही मुझे लगता है कि Thor Love and Thunder में हमें कोई भी वेरिएंट को देखने का मौका नहीं मिलेगा। तीसरे क्वेश्चन के बारे में बात करें तो क्या हमें लोकी का कैरेक्टर इस मूवी में अपीयरेंस देता हुआ नजर आएगा, जहां पर अगर मैं इसके बारे में थोड़ा सा सोचूं तो मुझे इसकी पॉसिबिलिटी भी कम ही लगती है, क्योंकि आप ही सोचिए अगर इन सभी स्टोरीज के बीच अगर लोकी को भी इंट्रोड्यूस कर दिया जाए तो चीज़ें काफ़ी ज़्यादा ही शिफ्ट हो जाएगी और मूवी के प्लॉट को काफ़ी ज़्यादा ही बिगड़ के रख देगी। क्योंकि आप ही सोचिए इसमें थॉर अपने पीस को ही फाइंड आउट करने की कोशिश कर रहा होगा, जिन सब के बीच ही हमारे गॉर द गॉड बुचर की एंट्री होगी, जो कि इन सभी पीस को ही मैस्ड अप करके रख देगा। क्योंकि फिलहाल अभी लोकी हमारे एमसीयू में मल्टीवर्स को ही एक्सप्लोर कर रहा है और इन सब के बीच अगर Thor Love and Thunder की जो सभी कंटेंट थोड़ा सा डिफरेंट वे में जा रही है उसके बीच भी अगर मल्टीवर्स का तड़का ऐड कर दिया जाए तो चीजें काफी ज्यादा कॉम्प्लेक्स हो जाएगी और इसे मिक्सर ही लगेगी। तो इसीलिए ही मुझे लगता है कि भले ही Thor Love and Thunder में लोकी को ना दिखाया जाए, लेकिन इस चीज की भी पॉसिबिलिटी हम मान सकते हैं कि हो सकता है वो पोस्ट क्रेडिट सीन में ही अपीयर होता हुआ नजर आए। चौथे क्वेश्चन के बारे में बात करें तो क्या हमें थॉर के कैरेक्टर को Love and Thunder की मूवी में ही मारता हुआ दिखाया जाएगा, या फिर सिंपल शब्द में कहूँ तो क्या हमें Love and Thunder की मूवी में थॉर का एंड होता हुआ नजर आएगा। जिस चीज को थोड़ा सा डिकोड करते हैं, जहां पर इसी चीज को ही सपोर्ट करते हुए एक र्यूमर निकल कर आई थी जिसको कि मैंने न्यूज रूम के वीडियो में ही कवर कर दिया था।
यानी कि उसमें ऐसा कहा जा रहा था कि क्रिस हेम्सवर्थ की ये लास्ट मूवी होगी जिसमें कि वो थॉर का कैरेक्टर प्ले करेंगे। लेकिन इस चीज़ को ही मैंने थोड़ा सा डिफरेंट वे में ले लिया था, लेकिन किसी एक बंदे ने मुझे कमेंट सेक्शन में इसको ठीक कर दिया था, जहां पर उन्होंने ये कहा था कि हो सकता है उसी रिपोर्ट के दौरान ही ऐसा कहा गया हो कि थॉर की ये सोलो मूवी होगी जिसमें कि वो अपीयर नहीं होगा, लेकिन इसकी पॉसिबिलिटी ये नहीं है कि वो फ्यूचर में कोई भी ऐसे टीम का पार्ट नहीं होगा। और इसके ऊपर मैं ऐसा ही मानता हूँ कि जैसे हम सभी ने हल्क के कैरेक्टर को एमसीयू में देखा है, यानी कि हल्क का कैरेक्टर जैसे और बाकी सभी सुपर हीरोज के मूवी में अपीयर होते होते अपनी कहानी को आगे बढ़ा रहा है, कुछ कुछ थॉर की भी कहानी आगे जाकर वैसी ही बनने वाली है, क्योंकि हमारे पास ऐसी भी एक लीक निकल कर आई थी जिसको कि हमने न्यूज़ के वीडियो में ही डिस्कस कर लिया था। यानी कि उसमें ऐसा ही कहा जा रहा था कि थॉर ही आगे जाकर एवेंजर्स टीम को ही लीड करने वाला है। और इसके ऊपर ही एक प्रमोशन का भी छोटा सा लीक आया था जिसको कि हमने ढेरों से वीडियोस में भी डिस्कस कर रखा है। तो वही सभी चीजें अगर फेक नहीं होगी तो मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि थॉर का कैरेक्टर इस मूवी में नहीं मरेगा, लेकिन ऐसी भी पॉसिबिलिटी है कि थॉर हमारे गौर के हाथों ही मरता हुआ नजर आ सकता है, क्योंकि टीजर ट्रेलर के स्टार्टिंग में ही हमें यह बताया गया है कि असल में इस वाली मूवी में थॉर अपनी पीस को ही ढूंढने के पीछे पड़ा होगा, लेकिन जैसे जैसे गौर का कैरेक्टर इसमें इंट्रोड्यूस हो जाएगा, इसी के साथ ही वही सभी अपने ट्रेजर को वो ढूंढने का जो मौका मिला होगा उसी सभी को वो खो देगा, यानी कि वो अपने पीस को जो ढूंढने के पीछे निकला होगा वही सभी चीजें मैस्ड अप हो जाएगी। और इससे ही शायद से मूवी में ऐसा दिखाया जा सकता है कि थॉर पूरे मूवी में जो पीस को ढूंढने के पीछे पड़ा हुआ था उसको असल में गौर ही पूरा करता हुआ नजर आएगा, यानी कि मूवी के एंड में हो सकता है थॉर ही हमारे गौर के हाथों मरता हुआ नजर आए, जिससे कि हमारे थॉर को ही पीस मिल जाएगा, जैसे कि हमने टोनी स्टार्क के केस में देखा था एंड गेम के एंड में होता हुआ, कुछ कुछ उसी तरीके से शायद से हो भी सकता है, लेकिन इस पॉसिबिलिटी पर मैं इतना ज्यादा यकीन नहीं करता हूं। और आखिरी क्वेश्चन के बारे में बात करें तो असल में यहाँ पर हमारे पास दो क्वेश्चन निकल कर आती है, यानी कि jane foster के कैरेक्टर को जो हमने थॉर के ही टीजर ट्रेलर के एंड में देखा था, क्या असल में वो हमारी मेन एमसीयू की टाइमलाइन से ही थॉर होगी, सॉरी jane foster होगी, या फिर कोई दूसरे वर्जन का थॉर होने वाली है। यानी कि जैसे हम सभी ने मल्टीवर्स का तड़का ऑलरेडी एमसीयू में इंट्रोड्यूस होता हुआ देख लिया है, तो क्या ऐसी भी पॉसिबिलिटी है कि वो कोई दूसरे वेरिएंट की jane foster होने वाली है या फिर हमारी मेन यूनिवर्स की jane foster होगी। इसको कंप्लीट करने के बाद आपको भी वो वाले क्वेश्चन का भी आंसर मिल जाएगा। यानी कि एमसीयू में तो हमने म्योनिर को ब्रोकन होता हुआ देखा था, लेकिन इसमें हम वापस उसको क्यों देख रहे हैं। तो शुरू करते हैं jane foster के कैरेक्टर के साथ, जहां पर एमसीयू में तो हमें ऐसा ही दिखाया गया है कि थॉर डार्क वर्ल्ड की मूवी के बाद हमारी jane foster की कैरेक्टर कहीं गुम सी हो गई थी, लेकिन इसका ही हमने थोड़ा बहुत हिंट देखा था एंड गेम की मूवी में, लेकिन तभी से लेकर अभी तक हमने jane foster के बारे में बिल्कुल भी कोई इन्फॉर्मेशन नहीं मिली है, जिस सबको मैं तो ऐसा ही कहूंगा कि हो सकता है मूवी का ये मेन प्लॉट हो कि असल में jane foster की कैरेक्टर वापस कैसे आई और इन दिनों गैप में वो क्या कर रही थी और कहाँ पर थी और उसको ये सभी पावर्स कैसे मिली। तो वहाँ पर ही अगर हम कॉमिक बुक्स में थोड़ा सा देखें तो वो अपने कैंसर को क्योर करने के लिए चली गई थी, लेकिन जब वापस से एसगार्ड में वो लौटती है और वो फाइंड आउट करती है कि थॉर असल में अनवर्दी हो चुका है और इसके साथ साथ उसने हामा को उठाने की कैपेबिलिटी को भी खो चुका है, जिसके चलते ही वो मेन एमसीयू के टाइमलाइन यानी कि अर्थ सिक्स वन सिक्स में मेन थॉर बनती है। तो शायद से वही वाली स्टोरी लाइन को हमें एमसीयू में भी प्ले करता हुआ दिखाया जा सकता है, जहां पर कॉमिक बुक में भी हमने फाइंड आउट किया था कि असल में jane foster की कैरेक्टर को कैंसर था और इसी का क्योर ढूंढने के लिए ही शायद से एमसीयू में भी वैसा दिखाया जा सकता है कि इतने लंबे वक्त तक वो गायब थी, यानी कि वो अपने कैंसर की क्योर को ही ढूंढने की कोशिश कर रही थी। लेकिन जब पाएगी कि थॉर असल में gorr के हाथों काफी ज्यादा पिट चुकी है, सॉरी पिट चुका है, तो वह आकर हमारी jane foster ही बैकअप की तरह काम आएगी, यानी कि वही वाले म्योनिर को उठाती हुई नजर आएगी। लेकिन सवाल वही उठता है कि असल में हमने तो हेला के हाथों ही म्योनिर को टूटते हुए देखा था, लेकिन वापस से वो रिटर्न क्यों हो चुका है? और इसका जवाब भी थॉर के वही वाले कॉमिक्स में हमें मिल जाता है, यानी कि jane foster असल में कोई भी टुकड़े से अपनी पावर ले सकती है, ना कि पूरे के पूरे हामो की उसको जरूरत पड़ेगी। तो कुछ उसी तरीके से ही एमसीयू में हमें दिखाया जा सकता है कि थॉर के वही वाले टुकड़े के हामो से ही वो पावर ले सकती है और वही वाले टुकड़े को वो उठा सकती है। लेकिन जब फुल पोटेंशियल में वो हमारे थॉर के सामने निकल कर आएगी तभी हमें ये पता चलेगा कि अपने ही पावर का इस्तेमाल करते हुए उसने सभी टुकड़ों को जोड़ तो दिया है, लेकिन कंप्लीट हैमर उसने नहीं बनाया है। और इसी चीज को ही हम ट्रेलर में भी नोटिस कर पाए थे और ट्रेलर के बहुत दिन रिलीज होने से पहले ही जो सभी मर्चेंडाइज भी आई थी उसमें भी हमें ऐसा ही कहा जा रहा था कि असल में ये वही वाली म्योलनिर होने वाली है जिसको कि हेला ने तोड़ दिया था। लेकिन ऐसा नहीं होगा कि वापस से वही वाले हैमर को जुड़ता हुआ दिखाया जाए, बस सिर्फ वो सभी पावर का इस्तेमाल करते हुए वो सभी टुकड़े को जुड़ती हुई नजर आएगी और उसको ही इस्तेमाल करती हुई नजर आएगी। तो ज्यादातर क्वेश्चन को मैंने अपनी फैन थ्योरी घुसेड़ते हुए आंसर देने की कोशिश की है और I am sure आप सबके क्रिएटिव दिमाग में बहुत सी ऐसे भी जवाब होंगे जिन सबको मैं जरूर से सुनना चाहूंगा। तो उन सबको comment सेक्शन में जरूर से लिखकर बता देना और ऐसे ही कंटेंट से रोज जुड़े होने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि रोज ही हम ऐसे कंटेंट्स लेकर आते रहते हैं। और इसी के साथ मैं आपसे विदा लेता हूं, मैं मिलूंगा आपसे किसी दूसरे वीडियो में किसी दूसरे टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, बाय।